भारत जहां विविधता सिर्फ संस्कृती में नहीं बलकी जीवजन्तूओं में भी है लेकिन इस सुन्दर्ता के बीच छुपा है एक तरनाक खत्रा जहरीले साप क्या आप जानते हैं कि हर साल भारत में हजारों लोगों की जान साप के डसने से जाती है आज हम बात करेंगे भारत के सबसे जहरीले सापों की उनकी पहचान, उनके जहर का असर और उनसे बचाव कैसे करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ क्योंकि यह जानकारी आपकी जान बचा सकती है दुनिया भर में सापों की लगभग तीन हजार प्रजातिया पाई जाती हैं, जिन में से भारत में लगभग तीन सौ प्रजातिया है इन में से लगभग साथ प्रजातिया जहरीली होती है लेकिन चार साप ऐसे हैं जिन्हें बिग फोर कहा जाता है क्योंकि ज्यादातर मौतें इन ही से होती है ये है करे, कोबरा, रसेल वाइपर, सौसकेल्ड वाइपर करेत देखने में छोटा और चमकदार काले रंका होता है जिसकी पीठ पर सफेद धारिया होती है ये आमतोर पर रात में सक्रिय रहता है और सबसे ज्यादा काटने की घटनाए रात को सोते समय होती है इसका जहर नियूरो टॉक्सिक होता है जो सीधे नसों और मस्तिष्ट पर असर करता है, जिससे सांस रुख सकती है और मौत हो सकती है इसका डसना अक्सर दरदरहित होता है, इसलिए लोग देर से पहचान पाते है इंडियन कोब्रा, जिसे नाग भी कहते हैं, इसकी पहचान है, इसका फन और उस पर बना गिलहरी जैसी आकरिती यह ज्यादा तर खेतों, गावों और जंगलों में पाया जाता है इसका जहर भी नियूरो टॉक्सिक होता है, जो मास पेशियों को लगवागरस्ट कर सकता है कोब्रा के डसने पर तुरंत इलाज न हो, तो 6-8 घंटे में मृत्य हो सकती है प्रसेल वाई पर बहुत आकरामक और तेज फुफकारने वाला साथ है इसकी त्वचा पर भूरे रंग के अंडाकार पैटर्न होते है इसका जहर हीमो टॉक्सिक होता है, यानि खून को जमाने की क्षमता को प्रभावित करता है दसने के बाद दर्द, सूजन और खून बहना शुरू हो जाता है इसका जहर किड़नी को भी नुकसान पहुचा सकता है सौसकेल्ड वाइपर भारत के सबसे छोटे लेकिन सबसे क्तरनाक सापों में से एक है यह तेजी से हमला करता है और बहुत आकरामक होता है इसका जहर भी हीमोटॉक्सिक होता है और यह सबसे ज्यादा लोगों की जान लेता है कई बार लोग इसे छोटी रस्सी समझ कर नजरंदास कर देते हैं और वही घातक साबित होता है अगर किसी को साप ने काट लिया हो तो घबराये मत लेकिन इन बातों का ध्यान रखें व्यक्ति को शांत रखें और कम से कम हिलाए कटे हुए हिस्से को दिल से नीचे रखें तुरंट नस्दी की अस्पताल पहुँचें किसी भी तरह का देशी इलाज जैसे चीरा लगाना या मुह से जहर निकालना न करें जाड़ फूंक या तावीज पर भरोसा न करें इससे जान बचना मुश्किल है सावधानी ही सबसे बड़ा बचाव है रात को खेतों या खुले में सोते समय मच्छर दानी का प्रयोग करें जाड़ियों या पत्थरों के पास ध्यान से चलें तॉर्च और जूते का इस्तिमाल करें गावों में साप विरोधी दवाओं और अस्पतालों की जानकारी रखें साप हमारे पारिस्थितिक तंत्र का अहम हिस्सा है ये हर कीट को खाकर संतुलन बनाए रखते हैं लेकिन जानकारी की कमी की वजह से हर साल हजारों मौते होती है इसलिए इन सापों से डरे नहीं सचेत रहें, सतर्क रहें और जागरूप बने अगर आपको यह वीडियो जानकारी पूर्ण लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि हम और ऐसी जरूरी जानकारिया ला सकें यह था आज का वीडियो भारत के जहरीले सापों पर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद सुरक्षत रहें और सावधान रहें मिलते हैं अगले वीडियो में